कि आज की जो विजो बैसी के प्रैक्टिकल की क्लास से उसमें हम लोग कोश्चन नंबर 18 यानि असाइन्मेंट नंबर 18 करने वाले बहुत चोटा सा प्रोग्राम है और इसमें कोश्चन में लिखा हुआ है राइट प्रोग्राम को फाइंड स्मॉलेस्ट मंग गिवन त्री न से आज़राम है कि स्मॉलेस्ट नंबर तेब अनेशीट से बात है तीनग बनेंगे और 4 टेक्ट बॉक्स में नंबर आए गा चार प्रोग्स चार लेबल और एक कमान्ड बटन करके आप फं design करना चालू करते हैं विजुए फिशे को अब आपना जिए फॉर्म है इसमें थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं अब ते हैं अब चुर बड़ा करें तक चक्रेशन बत्रतन हो और गलगे तो वह इसलिए बनाया क्योंकि तीन में हम इंपुट लेंगे और चौथे में आउट्पुट आएगा चार लेबल बना लेते हैं यहाँ पर लेबल बन लेबल टू लेबल थ्री एंड लेबल फॉर है कि अब मैं यहाँ पर सेभी जैसे वेड़ेबल का नाम है वैसे लिख सकता हूं यहाँ पर तो आपको पता है कि मैंने यहाँ पर लिखा यह वेड़ेबल का नाम है या एंटर अब कर सकते हैं और यहां पर इस तरी के से अब दे सकते हैं अब मैं यहां पर एक बटन बनाता हूं और इसमें लिक देता हूं वह फाइंड करेगा चारो टेक्स बॉक्स को हम ब्लैंक कर देते हैं पहले यहां पर मैंने टेक्स प्रॉपर्टी ली इसको सेलेट करना है और टेक्स प्रॉपर्टी में ब्लैंक करना है ब्लैंक करना है फॉर्म डिजाइन रेडी है अब आप यहां पर फॉर्म में करना क्या है आप यहां पर दें देंगे टू और यहां देंगे नाइन जैसी मैं फाइंड पर क्लिक करूंगा तो और पुट में टू आएगा क्योंकि इन तीनों में सबसे चोटा नंबर है उसको हमें फाइंड आउट करना है वह भी यूजर डिफाइंड प्रोसीजर बना करके तो हम कोड में जाते हैं हमको एक यूजर डिफाइंड प्रोसीजर कैसे बनाना है देखिए प्रोसीजर में जाएंगे और एक प्रोसीजर बनाते हैं फाइंड नाम से फाइंड नाम से यूजर डिफाइंड प्रोसीजर बनाएं और यहां पर बटन पर फाइंड को कॉल करना ह है find इसको call करेगा और यहां पर हमें code करते हैं चलिए code होगा दिम A as integer दिम C as integer तीन वैलियेबल है एक वैल्यू जो है वो कहां से आएगी well text1.text same as b की जो वैल्यू है वो कहां से आएगी text2.text और c की जो वैल्यू है कहां से आएगी text3.text अब a b c में हमारे पास तीन वैल्यू जा गई है अब हम इंको calculate करना चालो करते हैं कि कौन सा नंबर जो है वो हमारा smallest है इसको find out करने का बहुत simple तरीका है अगर मान लिजे कि तीन टीम है इंडिया पाकिस्तान चाइना उन सबसे अच्छा प्ले अच्छे टीम कौन सी है क्या होता है पहले इंडिया पाकिस्तान का मैच होता है इन दोनों में जो जीतता है मान लिजे यह जीत गया तो इसका और इसका मैच होता है फिर इन दोनों में जो विनर होता है वह वह असली विनर होता है तो वही चीज़ हम क आगर एले से और बी में मैच कर आए और चोटा निकला को एक का मैचिंग करेंगे सी से क्लियर है यहां पर क्या करेंगे फ एलाएस्टन सी अगर दोनों से चोटा है बी से छोटा है इसे भी चोटा है तो टेह वोड़र में क्या को क़ै कि आ deputy작प क्यों साथ आ compelling क्या है हैं आध मैं से देखना हैं यहां पर नेश्टिफ यहका सब्सक्राइब है एक if block है यह आपको पता है if block जो है दो हिस्से में टूटा रखता है एक true होता है और false block होता है जिसको else block भी बोलते हैं अगर इसके अंदर भी एक if हो जाए और इसके अंदर भी एक if हो जाए तो इसको nested if बोलते हैं तो पहले यह दो team का match हुआ a and b का a जित गया तो a और c का match फिर a जीत गया तो a answer हो गया अगर यहां पर c जीत गया तो c answer हो जाएगा clear चलिए आगे इसको कर लेते हैं यहां पर else लिखते हैं लोग और लिखते हैं कि अगर a हार गया यहां पर तो क्या होगा text core में जो value होगी वह क्या होगी c क्योंकि ध्यान से देखिए कि a b से बड़ा चोटा है a b से चोटा है और c b a से चोटा है तो सबसे चोटा c ही होगा यहां पर तो यह एक if block जो है वो दूसरे if के अंदर है इसलिए इसको nested बोलते हैं clear है अब सेम यहीं पर है यहां else में आ जा जब आ पर से द्रवी का मैच्ट कराइए इस वी लगन सी तो अगर वी जीत जाता है तो टैक्स्ट पोर में चौसार में क्या हो जाएगा अ गर वीन जकते च्णा किया होगा है यहां पर भी और नहीं जीत था हो क्या होगा यहां पर क्यों नेस्टेट इफ है आप इसको समझेए नेस्टेट इफ को समझना है आपको यहां पर एक complete इफ है जिसमें दो हिस्ते हैं और एक इफ के अंदर एक और इफ है complete एक बड़े डब्बे के अंदर छोटा डिपा इस तरीके से ने देखा कि अलगा यहां पर लोकेशन आपको दिख रही है चलिए हम लोग रन करते हैं इसको और हमारा आंसर आने वाला है यहां पर नाइन तो यहां पर आंसर आया टू अब मैं इसको 22 कर दूंगा तो आंसर आएगा एट स्मॉलेस्ट नंबर जो है वो फाइ दिया वो यहां से आये यहां से आये और यहां से आये फिर इन तीनों में से जो छोटा नंबर था वो यहां आया आए असाइन्मेंट नंबर आपका यह था 20